कुछ समय पहले एक वीडियो बहुत वायरल हो रही थी कि केले के फूल से आप केले का प्लांट ग्रो कर सकते हैं। वैसे तो मेरे गार्डन में केले के बहुत सारे प्लांट लगे हैं, लेकिन उस वक्त किसी प्लांट में फूल नहीं आया था। नमस्कार दोस्तों, वंदना गार्डन में आप सबका स्वागत है। क्या हम केले के फूल से केले का प्लांट ग्रो कर सकते हैं? यही जानने के लिए देखिए मैं केले का फूल ले लूँगी। मेरे गार्डन में लगा ये केले का फूल अब थोड़ा सा बड़ा हो गया है। इस केले के फूल को कुछ और दिन बीत जाएं उसके बाद हम इसे काट लेंगे और ग्रो करके देखेंगे। मेरे गार्डन में ये केले के प्लांट काफ़ी सालों से ग्रो हो रहे हैं, लेकिन मैंने कभी भी इसके फूल से इसका प्लांट ग्रो नहीं किए हैं और ना ही मुझे इसके बारे में कोई जानकारी थी। तो जब कुछ समय पहले मैंने कुछ वीडियो देखी तो मैंने सोचा कि क्यों ना मैं भी केले का फूल काट कर उसका प्लांट ग्रो करके देखूं, क्या सच में ऐसा होता है। तो देखिए केले का फूल अभी काफ़ी बड़ा हो गया है, इसके पत्तियों की लेयर निकल निकल कर जो फ्रूट है वो बाहर निकल आया है। तो नीचे से जो फूल बचा है उसमें मेल फ्लावर आते हैं जो ज़्यादा बड़े नहीं होते। तो हम केले के फूल को काट लेंगे। केले के फूल को मैंने काट लिया है और काट कर इसे एक पानी के गिलास में रख लिया है ताकि इसे ग्रो होने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। और तब तक हम इसके लिए कोई गमला तैयार करके उसमें मिट्टी भी डालकर तैयार कर सकें। केले की डंडी को हमने ग्रो करने से पहले तिरछा कट लगा लिया है ताकि ये जल्दी ग्रो हो सके। अभी हम केले का फूल लगाने के लिए मिट्टी तैयार कर लेते हैं। तो देखिए ये मिट्टी मैंने ले ली है। ये मिट्टी इसलिए थोड़ी सी गीली है क्योंकि कुछ दिन पहले बारिश हुई थी। तो इस मिट्टी में मैंने कुछ एग शेल, कुछ किचन वेस्ट, नीम खली ये सब मिक्स कर दिया था। तो अभी मैंने एक चम्मच के करीब इसमें हल्दी भी ऐड कर ली है ताकि हमने इसमें जो कटिंग ग्रो करनी है उसको कोई फंगस वगैरह ना लगे। तो हल्दी को हम सारी मिट्टी में अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। जिस ड्रम में हमने इसको ग्रो करना है उसके नीचे हमने कुछ पत्थर वगैरह रख दिए हैं। तो सारी मिट्टी को हम उस गमले में डाल लेंगे। बनाना फूल की कटिंग को लगाने से पहले हमने इसमें रूट हार्मोन का इस्तेमाल करना है। तो ये मैंने कुछ एलोवेरा जेल का पीस लिया है और इसका जो जेल है वो मैं इस डंडी को अच्छी तरह से लगा लूँगी क्योंकि ये एलोवेरा जेल रूट हार्मोन का काम करता है। इससे हमारे प्लांट को कोई नुकसान नहीं पहुंचता, वो जल्दी ग्रो हो जाता है। मैं ज़्यादातर अपने गार्डन में कोई भी कटिंग लगाने के लिए इसी रूट हार्मोन का इस्तेमाल करती हूँ। केले के इस फूल को हम गमले में लगाने के लिए बिल्कुल सेंटर में जगह बना लेंगे और वहाँ पर इसे खड़ा कर देंगे और अच्छी तरह से हाथों से मिट्टी को प्रेस करते हुए दबा देंगे और इसके साइडों पर हम मिट्टी डालेंगे। तो देखिए मैंने इस केले के फूल को बिल्कुल उसी तरह से ग्रो किया है जैसा कि उस वीडियो में दिखाया गया था। तो अभी हमने सिर्फ ये देखना है कि हमारा केले के फूल से केले का प्लांट ग्रो होता है या नहीं। और इसके साइडों की मिट्टी को अच्छी तरह से हमने दबा देना है ताकि बीच में कोई भी एयर वगैरह ना रहे। और देखिए इसको हम थोड़ा सा पानी लगा लेंगे। ज़्यादा पानी लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मिट्टी में पहले हल्का सा मॉइस्चर है, तो बिल्कुल थोड़ा सा ही मैंने पानी लगा लिया है। तो अभी कुछ दिन के बाद देखेंगे कि इसका क्या रिजल्ट निकलता है। कुछ दिन बाद का रिजल्ट देखिए, ये ऊपर से कुछ ग्रीन येलो सा हो गया है। लगता है कि इसमें से इसका प्लांट निकल आएगा। और नीचे की इसकी जो तीन पत्तियां हैं वो खुलकर नीचे की तरफ हो गई हैं। कुछ और दिन बाद का रिजल्ट देखिए, ऊपर से बिल्कुल फ्रेश ग्रीन सा नज़र आ रहा है। लगता है कि इसमें से इसका प्लांट निकल आएगा। और जो नीचे की कुछ पत्तियां हैं वो काफ़ी नीचे की तरफ हो गई हैं और सूख भी गई हैं। लेकिन जो हम वीडियो में फूल देखते हैं केले का, वो फूल बिल्कुल फ्रेश रहता है और उसकी एक भी पत्ती नीचे की तरफ नहीं निकलती और साइडों से उसका प्लांट ग्रो हो जाता है। इस प्लांट के साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, हालांकि इसको लगे हुए काफ़ी दिन हो गए हैं। अभी हम इसको कुछ दिन और के लिए छोड़ देते हैं, उसके बाद देखते हैं। कुछ और दिन के बाद का रिजल्ट देखिए, ये प्लांट पूरी तरह से सूख गया है, लेकिन इसकी कुछ पत्तियां अभी भी ग्रीन नज़र आ रही हैं। तो अभी मैं इसको निकालूंगी नहीं, इसको कुछ और दिन देखूंगी कि शायद इसमें से प्लांट ग्रो हो जाए। कुछ और दिन बाद का रिजल्ट देखिए, प्लांट पूरी तरह से सूख चुका है। देखिए बारिश भी हुई थी, इस वजह से गीला है। तो अभी मैं इसकी रूट आपको निकाल कर नहीं दिखाऊंगी क्योंकि अभी रात का वक्त है। अगला दिन हो गया है। देखिए इस प्लांट को पूरी तरह से सूख चुका है और अभी मैं इस, आपको इसकी रूट भी दिखाती हूँ। देखिए इसकी रूट बिल्कुल भी नहीं है, पूरी तरह से प्लांट सूख चुका है। और जो नीचे की तरफ डंडी थी, ये डंडी भी देखिए, ये डंडी पूरी तरह से सूख चुकी है। यानी जो मैंने बहुत ये वीडियो वायरल हो रही थी कि केले के फूल में से केले का प्लांट ग्रो होता है, मेरे इस केले के फूल के साथ ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है। और मैंने उनके बताए अनुसार ही इसको लगाया था और इसकी केयर भी की थी। देखिए जैसे ये केले का बिल्कुल छोटा सा प्लांट है तो वो इसी प्लांट को साइडों से जोड़ देते हैं और नीचे उसके रूट दिखा देते हैं और ये सब वो व्यू लेने के लिए करते हैं। केले के फूल में से कभी भी केले का प्लांट ग्रो नहीं होता है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।